हेलो फ्रेंड, Multitech के यूट्यूब चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आई होप कि आप सब बहुत ठीक होंगे। आज के वीडियो में हम इस आज का जो हमारा टॉपिक है वो ऑडियो सेक्शन का है, यानी Ringer Section से रिलेटेड हमारा आज का टॉपिक है कि अगर किसी भी हैंडसेट में रिंगर की प्रॉब्लम आती है तो उस रिंगर की प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है, यानी कैसे हमें वर्क करके उसको रिपेयर करना होता है। तो आज हम समझेंगे कि Ringer Section कैसे वर्क करता है और इसके वोल्टेजेस के बारे में, इसकी इनपुट आउटपुट के बारे में और इस रिंगर आईसी से आने वाली फॉल्ट के बारे में हम समझेंगे कि कौन कौन से प्रॉब्लम हमें रिंगर आईसी से या Ringer Section से देखने को मिलती है। तो स्टेप बाय स्टेप हम इस वीडियो में पूरा कवर करेंगे, ठीक है। तो इसकी सारी वर्किंग और इसके कौन कौन से इनपुट वोल्टेज होते हैं, कौन कौन से आउटपुट आउटपुट वोल्टेज होते हैं, कैसे ये आईसी वर्क करती है, इसके बारे में पूरी डिटेल से हम जानेंगे। जैसा कि बोर्ड में आपको दिखाई दे रहा है कि मैंने Ringer Section का एक फ्लो चार्ट बनाया है, यानी Ringer Section का एक सर्किट ड्रॉ करके हम आपको स्टेप बाय स्टेप समझाते हैं कि Ringer Section, रिंगर आईसी कैसे वर्क करती है और Ringer Section में अगर प्रॉब्लम आती है तो उस प्रॉब्लम को हमें कैसे सॉल्व करना होता है। तो आज सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप पूरी डिटेल्स के साथ हम जानेंगे। सबसे पहले हम समझते हैं कि <clears throat> Ringer Section में हमें काम करने की ज़रूरत कब पड़ती है, ठीक है। देखिए, कभी भी आपने देखा, जैसे आप यहाँ पे repairing course कर रहे हो, रिपेयरिंग करने के बाद आप जाके अपना बिजनेस करोगे, शॉप करोगे, तो कस्टमर आते हैं। कभी भी एक चीज़ याद रखना कि हमारे पास अगर प्रॉब्लम आते हैं ना तो हमें प्रॉब्लम को समझना होता है, ठीक है, कि कस्टमर अगर हमारे पास आ रहा है तो वो प्रॉब्लम बता क्या रहा है, ठीक है। जैसे कि कस्टमर बोला कि हमारे मोबाइल फ़ोन में रिंगर वर्क नहीं कर रहा है, तो रिंगर वर्क करने का मतलब क्या होता है कि ऑडियो सेक्शन वर्क नहीं कर रहा है, है ना, यही होता है ना। तो ऑडियो सेक्शन में हमें समझना है कि ऑडियो सेक्शन वर्क कैसे करता है, यानी रिंगर को कैसे वर्क कराया जाता है, कौन कौन से उसको सप्लाई दी जाती है तब जाके रिंगर आपका वर्क करता है। तो ये सारी चीज़ें हमें स्टेप बाय स्टेप समझना होता है। तो इस डायग्राम के अकॉर्डिंग मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा कि अगर किसी भी हैंडसेट में रिंगर की प्रॉब्लम आती है तो उस रिंगर की प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है, वो स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। तो देखिए, जैसे कि प्रॉब्लम की बात हमने किया था कि रिंगर वर्क नहीं करता है, तो पहले तो ईजी प्रोसेस होते हैं। ईजी प्रोसेस में क्या होता है कि रिंगर को हमें चेक करना होता है सब बोर्ड पे, जैसे आजकल रिंगर जो लगाया जाता है वो सब बोर्ड पे लगाया जाता है, उसकी सारी चीज़ें रिक्वायरमेंट जो होती है वो सारी चीज़ें हम चेक कर लेते हैं। अगर हमारा सब कुछ ओके फिर भी रिंगर वर्क नहीं कर रहा है तो हमें रिंगर आईसी के पास काम करना होता है, हमें फॉल्ट को पता करना होता है कि भाई रिंगर अगर हमारा सब कुछ रिंगर ओके है, उसकी सप्लाई ओके है, सब कुछ ओके है, और अगर Ringer Section वर्क नहीं कर रहा है तो उस Ringer Section में Ringer Section में कैसे काम करना है, कैसे कैसे सप्लाई चेक करना है, वो स्टेप बाय स्टेप हम डायग्राम के अकॉर्डिंग समझते हैं। तो जैसा कि देख रहे हैं कि आ, मैंने यहाँ पे एक रिंगर आईसी ली है जो कि 14 वोल्ट की होती है। वैसे रिंगर आईसी कई टाइप की लगाई है, 20 वोल्ट की भी लगाई जाती है, 16 वोल्ट की भी लगाई जाती है और 20 पिन की भी रिंगर आईसी है। कुछ मॉडलों में अगर आप देखेंगे तो जो रिंगर आईसी होती है वो 20 पिन की भी लगाई गई, ठीक है। तो हमने यहाँ पे जो लिया है A W eight seven three one, इस आईसी का सीरियल नंबर है और ये आईसी का सीरियल नंबर जिस भी मॉडल में लगा होगा उसका पूरा सीक्वेंस, पूरी सर्किट क्या होगी, सेम होगी।
देखिए, जैसे कि हम लोग देखते हैं कि कोई भी अगर डेड मोबाइल फ़ोन आता है तो हम पावर आईसी का बूट सीक्वेंस निकालते हैं। देखिए, हर आईसी का अपना एक सीक्वेंस होता है, ज़रूरी नहीं कि पावर आईसी का ही बूट सीक्वेंस होता है। हर आईसी का अपना एक सीक्वेंस होता है, एक वर्किंग कंडीशन होता है कि वो आईसी वर्क कैसे करती है। अगर हम किसी भी आईसी के सीक्वेंस को समझ ले तो अगर कोई भी प्रॉब्लम उस सेक्शन से रिलेटेड आती है तो वो प्रॉब्लम हमारे लिए आसान होती है। तो ये नहीं होता है कि पावर आईसी का सीक्वेंस होता है, सीपीयू का सीक्वेंस होता है, हर छोटी बड़ी आईसी का अपना एक सीक्वेंस होता है कि उस आईसी को कैसे वर्क कराया जाता है। तो ये हमने 14 वोल्ट का रिंगर आईसी लिया है जिसका सीरियल नंबर है A W eight seven three one. ये हमारी रिंगर आईसी होती है। रिंगर आईसी का मतलब क्या होता है कि ये स्पेशली रिंगर को वर्क कराने के लिए, जैसे आजकल हम देखते हैं कि साउंड क्वालिटी हमारी बहुत बढ़ रही है, इंक्रीज हो रही है, अच्छे अच्छे साउंड क्वालिटी, स्मूथ को मतलब वॉइस ऑडियो बजना है, मतलब लाउड बजना है, ये सारी चीज़ें हो रही है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या करता है, स्पेशली उसके लिए एक रिंगर आईसी लगाई जाती है जो रिंगर को प्रॉपर तरीके से वर्क कराती है। ठीक है, तो हम समझते हैं सबसे पहले रिंगर आईसी का वर्क कि रिंगर आईसी कैसे वर्क करती है। तो आप किसी भी हैंडसेट में देखेंगे तो हम जैसे जानते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है हमारे पास, तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में क्या होता है कि किसी भी आईसी से अगर वर्क लेना है तो सबसे पहले उसको एक्टिव वोल्टेज दिया जाता है। जब तक उसको एक्टिव वोल्टेज नहीं दिया जाएगा तो वो आईसी आपकी ऑन नहीं होगी, वो तो स्लीप मोड में रहेगी ना। अब स्लीप मोड में रहेगी कोई भी आईसी तो उससे हम काम नहीं ले सकते। जैसे रिंगर आईसी का काम क्या होता है कि रिंगर को वर्क कराना। तो भाई रिंगर आईसी को अगर वर्क कराना है रिंगर को, तो सबसे पहले रिंगर आईसी को क्या करना पड़ेगा, एक्टिव करना होगा। यानी रिंगर आईसी को ऑन होने के लिए वोल्टेज दिए जाएंगे। तो यहाँ पे जैसा देख रहे हैं को रिंगर आईसी को जो इनपुट वोल्टेज दिया जाता है, यानी जिस वोल्टेज से रिंगर आईसी आपकी ऑन होती है, तो इसको हमने लिया है बी बैट सिस्टम 4.0 वोल्टेज लिया। ये मीडियाटेक की मीडियाटेक का मोबाइल फ़ोन है। मीडियाटेक में अगर देखेंगे तो हमारी जो सेकेंडरी वोल्टेज होती है उसको बी बैट सिस्टम, और अगर हमारा कॉलकम होता है तो उसको बीपीएस सप्लाई के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो ये हमारी है चार्जिंग आईसी है जो कि मीडियाटेक की है सिक्स थ्री सेवन वन पी। <clears throat> तो जब यहाँ पे बी बैट सप्लाई दी जाती है, मोबाइल फ़ोन को चार्ज पे लगाते हैं, तो ये आईसी क्या करती है, B bat system supply generate करती है जो पूरे सेक्शन में डिस्ट्रीब्यूट की जाती है। क्योंकि पूरा सेक्शन जो चलता है वो बी बैट सिस्टम से चलता है। जैसे पावर सेक्शन हो गया, और भी बहुत सारे आईसी हमारे बी बैट सप्लाई में लगे होते हैं। जैसे हमने प्राइमरी और सेकेंडरी लाइन में हमने पढ़ा कि सेकेंडरी लाइन में कौन कौन से सेक्शन <coughs> कनेक्टेड होते हैं। तो जैसे ही बीपीएस सप्लाई हमारी यहाँ से जनरेट होती है तो एक बीपीएस सप्लाई कहाँ पे चली जाती है, रिंगर आईसी पे। तो यहाँ पे जैसे देख रहे हैं कि कुछ फिल्टर कैप के साथ ये सप्लाई आती है और आईसी के ए थ्री और बी थ्री वोल्ट पे इन करती है। ये इस आईसी का इनपुट वोल्टेज होता है जिसको इन्होंने B D D B D D के नाम से डिनोट किया है। बी डी डी का मतलब होता है वोल्टेज ड्रेन टू ड्रेन। ठीक है, यानी ये आपका बी बैट सिस्टम सप्लाई आएगा तो इस आईसी के ए थ्री बी थ्री पे जब ये वोल्टेज आपका इन करेगा तो ये आईसी का इनपुट वोल्टेज इनपुट वोल्टेज होगा और ये आईसी आपकी क्या होगी, एक्टिव हो जाएगी, मतलब आईसी आपकी ऑन हो जाएगी।
ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे जैसे ए थ्री बी थ्री पे बॉल पहुँचता है तो डी थ्री बॉल पे देखेंगे तो उसी वोल्टेज का एक वोल्टेज यहाँ पे बनाया जाता है एक कैपेसिटर के द्वारा, कैप के द्वारा, जो कैपेसिटर आपका टेन वोल्ट का होता है, ठीक है। और यहाँ पे हमें एक वोल्टेज देखने को मिलता है। ये वोल्टेज हमें कब देखने को मिलेगा, जब हम आईसी को वर्क में लाएंगे। ऐसा नहीं होता कि बीपीएस सप्लाई हमने दिया या बी बैट सिस्टम सप्लाई आईसी को आई, यहाँ पे वोल्टेज चेक करोगे कोई भी वोल्टेज आपको देखने को नहीं मिलेगा। जब ये आईसी आपकी वर्क करती है तो इस कैपेसिटर पे हमें वोल्टेज देखने को मिलता है और वही वोल्टेज होता है जो हमारा बी बैट सिस्टम सप्लाई का होता है। 4.0 वोल्टेज या जो भी वोल्टेज यहाँ पे आ रहा होगा अकॉर्डिंग टू स्विचिंग के होगा कि स्विचिंग के अकॉर्डिंग अगर यहाँ पे जितना वोल्टेज दिया जा रहा है तो उतना वोल्टेज कैपेसिटर पे हमारा यहाँ पे शो होगा। लेकिन कब होगा, जब हम इस आईसी को वर्क में लाएंगे, ठीक है। तो ये पहला इसका हुआ कि सबसे पहले इस आईसी को क्या करना पड़ेगा, एक्टिव करना होगा। तो इसको सबसे पहले बी बैट सिस्टम सप्लाई दिया, ये आईसी अब आपकी ऑन हो जाती है और यहाँ पे आपके पावर बीडीडी वोल्टेज आपके यहाँ पे बन जाते हैं। और ये इसके सी टू सी फोर जो होते हैं वो उसके ग्राउंड होते हैं कि जिसको पॉजिटिव दिया जाता है तो उसको ग्राउंड देना कंपलसरी होता है। अगर इनको ग्राउंड नहीं दिया जाएगा, इसकी ग्राउंड सप्लाई मिस हो जाएगी, तब भी आपका ये सर्किट वर्क नहीं करेगा। आपके हिसाब से वोल्टेज आ रहा है, आप वोल्टेज को तो यहाँ पे मेजर कर, कर सकते हो, बैटरी को लगाकर आप यहाँ पे चेक करोगे तो वोल्टेज आपको मिल जाएगा। लेकिन आईसी को वोल्टेज मिल रहा है, लेकिन आईसी को वीक वोल्टेज मिल रहा है, क्योंकि ग्राउंड क्या होता है, इसका सपोर्टिंग सप्लाई होता है। अगर इसका ग्राउंड ब्रेक हो गया तो पॉजिटिव सप्लाई आपका वीक हो जाएगा, वर्क नहीं करेगा। तो ग्राउंड सप्लाई भी हमारे लिए इंपॉर्टेंस होता है। मान लो कि आपने आईसी को रिमूव किया, निकाला, अगर ये बॉल आपका निकल गया, ठीक है, आपने सोचा कि चलो ग्राउंड है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, फ़र्क पड़ जाएगा, क्योंकि एक पीसीबी का ग्राउंड होता है, एक आईसी का ग्राउंड होता है, ठीक है, दोनों के ग्राउंड में फ़र्क होता है कि अगर आप सोचोगे कि ये ग्राउंड सप्लाई अगर ग्राउंड बॉल हमारे निकल गए तो आईसी हमारी वर्क कर जाएगी, तो कभी वर्क नहीं करेगी, ठीक है। तो ये चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है कि जिसका पॉजिटिव होता है उसको ग्राउंड सप्लाई भी दिया जाता है, ठीक है जी। तो ये हमारा पहला हुआ, सेकंड ये होगा। लेकिन हमने यहाँ पे बताया पावर बीडीडी पे वोल्टेज कब बनेंगे, जब हम सर्किट को ऑन करेंगे, यानी जब हम रिंगर आईसी को वर्क में लाएंगे। वर्क में कब लाएंगे, जब हम सॉन्ग प्ले करेंगे तो आईसी हमारी एक्टिव होती है, तब यहाँ पे हमें वोल्टेज देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर वोल्टेज आ रहा है तो इसका मतलब confirm B bat system supply IC को मिल रही है। दूसरी सप्लाई यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कुछ कैपेसिटर हमारे सीरीज में लगाए जाते हैं, जो कि वर्किंग में ये बहुत ही इंपॉर्टेंस होते हैं, ठीक है। जैसे कि हम जानते हैं कि रिंगर का जो आउटपुट सप्लाई होता है, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इसके आउटपुट में फ्रीक्वेंसी प्लस वोल्टेज दोनों दिया जाता है, ठीक है। तो अगर इस आईसी को वर्क में लाना है, यानी इसके सर्किट में वोल्टेज को आउट करना है, तो यहाँ पे कुछ ऐसे कंपोनेंट्स यूज किए जाएंगे जहाँ पे वोल्टेज को स्टोर कराकर रखा जा सके, यानी यहाँ पे वोल्टेज स्टोर कराया जाएगा। तो यहाँ पे दो कैप हमें देखेंगे और इसको दूसरे उसमें कहते हैं कि जो कैपेसिटर होता है उसका एम्पलीट्यूड बहुत ज़्यादा होता है, वो एम्पलीफिकेशन बहुत ज़बरदस्त करता है कि जब वो सीरीज़ में लगता है वो भी वोल्टेज सप्लाई में होता है। वैसे तो हम जानते हैं कि कैपेसिटर अगर सीरीज़ में लगेगा तो वोल्टेज को पास नहीं कर सकता है, बट अगर दो सप्लाई में लगाया जाए, पॉजिटिव नेगेटिव में अगर लगाया जाएगा तो वो वोल्टेज को अपने अंदर स्टोर करके रख सकता है। और यहाँ पर हमें वोल्टेज कब देखने को मिलेगा, वही वोल्टेज देखने को मिलेगा हमें, फोर पॉइंट समथिंग वोल्टेज यहाँ पर देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर वोल्टेज कब मिलेगा, जब हम इस सर्किट को वर्क में लेके आएंगे तभी यहाँ पे वोल्टेज मिलेगा। ऐसा नहीं है कि बीपीएस सप्लाई आया तो यहाँ पे वोल्टेज बन जाएगा, कभी नहीं बनेगा।
जब आपकी सर्किट वर्क करती है, एम्पलीफिकेशन होता है, तो उस वक्त इस कैपेसिटर पे हम देखेंगे तो हमें वोल्टेज देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये दोनों कैपेसिटर जो होते हैं हमारे सीरीज में लगे होते हैं। कभी भी अगर आप इनको चेक करोगे तो हमें क्या दिखाई देगा, सीरीज में, यानी दोनों हमारे सप्लाई में लगे होते हैं। और दोनों कैप पे अगर चेक करोगे तो आपको जी आर वैल्यू देखने को मिलता है। देखो जी आर वैल्यू से हम भी पता कर सकते हैं कि आईसी हमारी वर्क में है कि नहीं। अब जैसे मान लो कि आपने इस कैपेसिटर को चेक किया, अब एक कैपेसिटर एक साइड वैल्यू दिखा रहा है, दूसरी साइड नहीं दिखा रहा है, तो इसका मतलब जिस साइड नहीं दिखा रहा है सप्लाई मिसिंग। भाई अगर सप्लाई इसकी मिसिंग हो गई, जैसे बी वन की बॉल, इसकी ये सप्लाई अगर इस कैपेसिटर से मिसिंग, तो यहाँ पे वैल्यू नहीं आएगा, क्योंकि ये तो बॉल से डिस्कनेक्ट हो गया ना। तो अगर यहाँ पे वैल्यू नहीं आएगा तो इसका मतलब सप्लाई से ब्रेक है। तो जब तक हम इसको ओके नहीं करेंगे जब तक हमारा वर्क होगा नहीं होगा। ऐसा नहीं कि यहाँ पे वैल्यू नहीं आया तो आप उसे छोड़ दो, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू दोनों पे आना चाहिए, क्योंकि एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो दोनों पे जीआर मिलना चाहिए। कब मिलेगा? जब ये आईसी से कनेक्टेड होगा। अगर ये आईसी से मिस हो जाता है तब भी पता चल जाता है कि प्रॉब्लम हमारी आईसी में होती है, तो हमें आईसी पे काम करना होता है। तो ये दो कैप आपको कभी भी आप रिंगर आईसी के पास देखेंगे तो ये दो कैपेसिटर आपको सीरीज में लगे हुए दिखाई देते हैं, जो वर्किंग में काफ़ी इंपॉर्टेंस रोल अदा करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, ये तीसरी तीसरी सप्लाई होगी। पहला B bed system, power BDD, तीसरा हमारा क्या हुआ, ये जो कैपेसिटर आपके यहाँ पे सीरीज में लगाए जाते हैं और ये बहुत ही कम माइक्रो हेनरी के होते हैं, वैसे मैंने हेनरी नहीं लिखा है, ठीक है। तो ये कैपेसिटर आपके मिलेंगे, जैसे बी वन और डी वन के बीच में देखेंगे तो बी वन को इन्होंने कहा है सी टू निगेटिव और इन्होंने कहा है सी टू पी यानी सी टू पॉजिटिव, तो डी वन और बी वन के बीच में एक कैपेसिटर सीरीज में लगा होगा। उसके बाद सी वन और डी टू में देखेंगे तो यहाँ पे भी हमारा एक कैपेसिटर सीरीज में लगा होता है। तो ये दो कैपेसिटर आपको हंड्रेड परसेंट कभी भी आप किसी भी रिंगर आईसी के पास देखेंगे तो ये कैपेसिटर आपको देखने को मिलेगा जो कि सीरीज में लगा होता है। ये इंपॉर्टेंस होता है, इसको चेक करोगे तो ये दोनों साइड बीप बीप साउंड नहीं देते हैं, दोनों साइड आपको वैल्यू देखने को मिलेंगे। उसके बाद जब ये आईसी का जो रिक्वायर्ड सर्किट होता है वोल्टेजेस का, जब वो कंप्लीट हो जाता है तो इस आईसी को चाहिए इनपुट वोल्टेज। देखिए इस आईसी का काम क्या होता है, फ्रीक्वेंसी को आउट करना, फ्रीक्वेंसी को भेजना रिंगर को। तभी तो रिंगर का डिफिनेशन क्या होता है कि रिंगर रेडियो सिग्नल को ऑडियो में कन्वर्ट करता है। तो जब तक इसको रेडियो सिग्नल नहीं दिया जाएगा, जब तक रिंगर रिंगर आपके और जब तक उसको फ्रीक्वेंसी नहीं दिया जाएगा तो रिंगर ऐसी रिंगर आपका वर्क करेगा। उसका तो काम है कि भैया जब आप हमको फ्रीक्वेंसी देंगे, रेडियो सिग्नल जब आप देंगे तो हम उसको क्या करेंगे, रेडियो ऑडियो सिग्नल में कन्वर्ट कर देंगे। तो इस आईसी को रेडियो सिग्नल आउट करने के लिए क्या चाहिए, कहीं ना कहीं से तो इसको फ्रीक्वेंसी यानी रेडियो सिग्नल का इनपुट पॉजिटिव नेगेटिव चाहिए ना। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये हमारी मिड रेंज वाले मोबाइल फ़ोन होते हैं। अगर मिड रेंज वाले मोबाइल फ़ोन में देखेंगे तो ऑडियो आईसी आपकी अलग नहीं लगी होती है, ऑडियो आईसी को पावर आईसी में कंबाइन किया जाता है। कभी भी आप देखिए क्वालकॉम में देखिए, मीडियाटेक में देखिए, ऑडियो सेक्शन जो होता है वो कहाँ पे होता है, पावर आईसी में कंबाइन होता है। तो यहाँ पे जो हमारी ऑडियो सेक्शन है वो M T six three five seven C R B ये पावर आईसी लगी है, तो इसी से पावर आईसी में ऑडियो सेक्शन हमारा कंबाइन होता है। तो यही आईसी क्या करेगी, इस रिंगर आईसी को इनपुट फ्रीक्वेंसी देगी। अगर आपने देखा होगा तो हमने आपको बताया होगा कि पावर आईसी की पहचान क्या होती है, वहाँ पे बक कॉइल एनपीसी बहुत ज़्यादा लगे होते हैं और इसके पास ऑक्सीलेटर क्रिस्टल भी लगा होता है। आपने देखा होगा क्रिस्टल क्या करता है, जब फ्रीक्वेंसी बनाता है तो सबसे पहले फ्रीक्वेंसी इसी को ही देता है। अब ये मीडियाटेक की है सीपीयू है या मीडियाटेक की पावर आईसी है, तो यहाँ पे जो क्रिस्टल लगा होगा वो छब्बीस मेगा हर्ट्ज का लगाया जाता है, यानी वो क्रिस्टल जो क्लॉक पल्स बनाएगा यानी फ्रीक्वेंसी जनरेट करेगा वो छब्बीस मेगा हर्ट्ज का जनरेट करेगा। जब क्रिस्टल 26 मेगा फ्रीक्वेंसी 26 मेगा हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी इसको देता है तो ये ऑडियो सेक्शन को पूरा ऑपरेट कराती है। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो दो फ्रीक्वेंसी रिंगर आईसी को दी जा रही है। कौन दे रहा है? पावर आईसी दे रही है। हमारी M T six three five seven C R B यहाँ से दो सप्लाई को आउट करती है, जो कुछ कंपोनेंट से होते हुए वो दोनों सप्लाई हमारी कहाँ पे जाती है, रिंगर आईसी को जाती है। तो अगर यहाँ पे देखेंगे तो पहली सप्लाई हमारी निकली और यहाँ पे देखेंगे ना तो कैपेसिटर सीरीज में, अब कैपेसिटर सीरीज में है तो आप लोग जानते होंगे कि कैपेसिटर का, का वर्क होता है, आपने पढ़ा होगा नॉन पोलराइज कैपेसिटर कि हाई फ्रीक्वेंसी को पास करता है, लो फ्रीक्वेंसी को रोकता है। तो इधर से जब फ्रीक्वेंसी देती है पावर आईसी या ऑडियो आईसी जब फ्रीक्वेंसी देती है तो वो मिक्स होता है। अब रिंगर आईसी को क्या चाहिए? हाई फ्रीक्वेंसी चाहिए। अगर मिक्स फ्रीक्वेंसी यहाँ से पास किया जाए, ठीक है, तो तब भी आपका रिंगर आईसी वर्क नहीं करेगा क्योंकि उसको मिक्स मिला है। क्योंकि रिंगर आईसी को वर्क करने के लिए क्या चाहिए? हाई फ्रीक्वेंसी चाहिए। तो यहाँ पे कैपेसिटर को सीरीज में लगाया गया कि जब यहाँ से मिक्स फ्रीक्वेंसी जाएगी तो कैपेसिटर क्या करेगा, उसमें से हाई को पास कर देगा, बाकी फ्रीक्वेंसी को रोक लेगा, यानी लो फ्रीक्वेंसी को रोक लेगा, हाई फ्रीक्वेंसी को पास कर देगा। अब यहाँ से देखिए रजिस्टर आपका तीन किलो ओम का लगा है। अब सवाल ये आता है रजिस्टर का काम होता है वोल्टेज को ड्रॉप करना, वोल्टेज को कम करके पास करना। फ्रीक्वेंसी सप्लाई में रजिस्टर क्या कर रहा है, है ना, सवाल है ना। देखो यहाँ पे देखिए रजिस्टर भी लगा ना तीन किलो ओम का, वो भी एचबीआर लगा, हाई ओम का लगा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए जब फ्रीक्वेंसी हाई फ्रीक्वेंसी पास होती है ना तो उसकी स्पीड ज़्यादा होती है, तो उसकी स्पीड को कम करने के लिए यहाँ पे रजिस्टर लगाया गया कि जब कम स्पीड में रिंगर आईसी को पॉजिटिव नेगेटिव फ्रीक्वेंसी मिलेगी तो रिंगर आईसी खराब नहीं होगी, शॉर्ट नहीं होगी और प्रॉपर तरीके से रिंगर वर्क करेगी। तो उसकी स्पीड को कम करने के लिए यहाँ पे तीन किलो ओम का रजिस्टर लगाया गया। अगर आप किसी किसी हैंडसेट में देखेंगे रिंगर सेक्शन में तो यहाँ पे एच बी आर ना लगा के जीरो ओम का रजिस्टर भी लगा दिया जाता है। तो जीरो ओम रजिस्टर भी लगा होगा तो उसका भी वही काम होगा, वो भी क्या करेगा, स्पीड को कम करेगा, लेकिन वो हल्का करेगा, ये ज़्यादा स्पीड को कम करेगा, वो थोड़ा नॉर्मल करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे रजिस्टर और कैपेसिटर आपको देखने को मिलेंगे जो सीरीज में आपको लगे हुए दिखाई देते हैं। ये कैपेसिटर सीरीज में है और रजिस्टर भी हमारा तीन किलो ओम का लगा होता है। और अगर इन रजिस्टर अगर हमारा ख़राब हो जाए तो हमारी स्पीड ज़्यादा जाएगी, या मान लेते हैं कि इसने वैल्यू को ड्रॉप कर दिया तो स्पीड ज़्यादा स्पीड ज़्यादा होगी तो रिंगर ऐसी काम करना बंद कर देगी। तो हमें रजिस्टर के भी वैल्यू को चेक करना ज़रूरी होता है कि दोनों रजिस्टर हमारे तीन किलो ओम के हैं कि कहीं वो ख़राब तो नहीं हो गए, तो इनको भी चेक करना ज़रूरी है। तो यहाँ से पॉजिटिव और नेगेटिव फ्रीक्वेंसी जो ऑडियो आईसी देगा इन कंपोनेंट से होते हुए कहाँ पे जाएगी, आईसी के अंदर इन करेगी। तो यहाँ पे देखिए ए वन पे इन पॉजिटिव, यानी इधर से जो ऑडियो आईसी पॉजिटिव फ्रीक्वेंसी देगा वो ए वन बॉल पे इन करेगा, और इधर से जब नेगेटिव सप्लाई जाएगी तो वो कहाँ पे इन करेगी, ए टू बॉल पे करेगी इन नेगेटिव। यहाँ यहाँ इनपुट नेगेटिव इनपुट पॉजिटिव दिया है, और बीच में देखेंगे एक कॉमन कैपेसिटर लगा हुआ है जो कि ये भी सीरीज में लगा होता है, लेकिन ये इसका क्या होता है कि यहाँ पे फ्रीक्वेंसी आती है, यहीं से चली जाती है आगे, इसका कोई काम ऐसा नहीं होता है, बस नॉर्मल उन्होंने यहाँ पे लगा दिया है। तो ये हमारा क्या हो गया, इस आईसी का इनपुट हो गया। अब इस आईसी को इनपुट मिल गया, वोल्टेज मिल गया, इधर कैपेसिटर भी लग गए, ठीक है। अब आईसी का एक्चुअल वर्क होगा कि आईसी फ्रीक्वेंसी को यानी आउटपुट करेगी। तो हम किसी भी अगर हैंडसेट में Ringer Section के आउटपुट की बात करें तो यहाँ पे दो चीज़ हमको देखने को मिलता है। सर्किट में क्या आता है, दो चीज़ आता है, एक वोल्टेज आता है, एक फ्रीक्वेंसी आती है। जब दोनों चीज़ एक साथ रिंगर को मिलती है तो रिंगर प्रॉपर तरीके से वर्क करता है, और दोनों में से जब कोई भी एक चीज़ पास होगी और एक चीज़ नहीं पास होगी तो या तो रिंगर आपका वर्क नहीं करेगा या आपके मोबाइल फ़ोन में स्लो साउंड की प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती है। जैसे आजकल देखिए बहुत सारे मॉडलों में स्लो साउंड की प्रॉब्लम आती है, तो उसमें यही प्रॉब्लम होता है कि जब इसके आउटपुट में वोल्टेज या फ्रीक्वेंसी में से कोई भी एक सप्लाई जाती है, एक सप्लाई नहीं जाती है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, स्लो साउंड की प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ से क्या है, अब इसको आउटपुट देना है तो इसको तो कोई ना कोई आईसी कंट्रोल करेगी। तो सीपीयू क्या है, अपना मास्टर आईसी है, तो उसके बगैर परमिशन के, बगैर उसके अकॉर्डिंग कोई भी आईसी वर्क नहीं कर सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे तो इस आईसी को कंट्रोल जो कर रहा है वो कौन कर रहा है, सीपीयू आईसी कर रहा है। और यहाँ से एक अनेबल सप्लाई भेजता है। ए फोर बॉल पे अगर आप देखोगे तो क्या लिखा है, S S D N, shut down बोला जाता है, या वो सर्किट में देखोगे तो इसको एनेबल सप्लाई के नाम से जाना जाता है। अनेबल मतलब होता है कि इसको बताना कब तुम्हें काम करना है, कब तुम्हें स्लीप मोड में रहना है, ठीक है। देखो रिंगर तो हमेशा काम नहीं करता है, अगर हम रिंगर सप्लाई पे चेक करें हमको वोल्टेज मिलेगा, कभी नहीं मिलेगा। जब रिंगर आपका वर्क करता है तभी हमको वोल्टेज देखने को मिलता है, फ्रीक्वेंसी तभी हमें देखने को मिलती है। अगर रिंगर हमारा स्लीप मोड में होगा, क्योंकि सीपीयू का ये सप्लाई डिस्कनेक्ट, अब ये अनेबल नहीं आएगा तो ये आईसी कभी भी आउटपुट सप्लाई नहीं देगी। मान लेते हैं कि रिंगर को हम वर्क कराएं और रिंगर टिप्स पे जब हमने चेक किया या इस कॉइल पे हमने चेक किया कि हमको वोल्टेज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ठीक है, हमको वोल्टेज नहीं मिल रहा है, हम रिंगर को वर्क कराए यानी सॉन्ग को प्ले कर दिए, तो रिंगर तो वर्किंग में आ गया ना, इसका मतलब रिंगर आईसी हमारी एक्टिव होगी, लेकिन रिंगर आईसी यहाँ पे वोल्टेज नहीं दे रही, तो हो सकता है कि अगर एनेबल सप्लाई मिसिंग हो जाएगा, सीपीयू से इसका कम्युनिकेशन टूटेगा, तो इस आईसी को पता नहीं चलेगा कि हमको कब काम करना है। इसका एक्चुअल काम क्या है कि फ्रीक्वेंसी वोल्टेज देना, किसको, रिंगर को, तभी रिंगर काम करेगा। तो जिसको इसको बताने वाला कौन है, सीपीयू आईसी, तो इसको बताएगा ना। जब मोबाइल फ़ोन में कोई हलचल होता है, आप जब नेटवर्क सेक्शन हम चलाएंगे तो नेटवर्क सेक्शन में हम देखेंगे एक डिटेक्ट सप्लाई होती है, वहाँ से सीपीयू आईसी को पता चल जाता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन में इस वक्त क्या होने वाला है। तो उस कंडीशन में क्या करता है, उसके हिसाब से रिंगर आईसी को सीपीयू आईसी क्या करता है, एक्टिव करता है। तो यहाँ से एक अनेबल सप्लाई आएगा जिसको ऑडियो पीए ईएन सप्लाई के नाम से जाना जाता है। इसको कहा जाता है ऑडियो पावर एम्पलीफायर। ईएन का मतलब होता है अनेबल, अनेबल मतलब इसको एक्टिव करना। और यहाँ से 1.8 वोल्टेज के साथ ए फोर फोर सप्लाई पे जैसे ही ए फोर ए फोर बॉल पे ये सप्लाई इन करेगी तो ये आईसी समझ जाएगी और यहाँ से दो आउटपुट वोल्टेज यहाँ से निकलना शुरू हो जाएंगे, यानी रिंगर आईसी आउटपुट सप्लाई देना शुरू कर देगी। और यहाँ पे एक हंड्रेड के का रजिस्टर आपको देखने को मिलेगा, हमेशा अनेबल सप्लाई में लगाया जाता है और ये सीपीयू आईसी से आता है। अगर ये सप्लाई आपकी मिसिंग है, ये सप्लाई आपकी ब्रेक हो जाए तब भी रिंगर आईसी आपको आउटपुट नहीं देगा, आउटपुट नहीं जाएगा तब भी आपका रिंगर सेक्शन वर्क नहीं करेगा, ठीक है।
नहीं करेगा।
तो यहाँ से देखिए दो सप्लाई आउट हो रही है, क्योंकि रिंगर में अगर देखेंगे तो पॉजिटिव और नेगेटिव सप्लाई दी जाती है और दोनों के सप्लाई में सेम कंपोनेंट्स लगाए जाते हैं। तो यहाँ से दो सप्लाई है, एक आपका प्लस है, एक आपका माइनस है। तो यहाँ पे देखेंगे तो प्लस वोल्टेज, यहाँ पे देखेंगे तो माइनस वोल्टेज। हमें प्लस और माइनस वोल्टेज दोनों यहाँ पे देना होगा, यानी प्लस और माइनस फ्रीक्वेंसी भी दी गई और दी जाएगी। तो इन कंपोनेंट से होते हुए बोर्ड टू बोर्ड कनेक्टर पे आता है, बोर्ड टू बोर्ड कनेक्टर से कहाँ पे जाएगा, सब पीसीबी पे।
सब पीसीबी
रिंगर आपका वहीं पे लगा होता है। अब रिंगर को वोल्टेज फ्रीक्वेंसी मिलेगा तो रिंगर अपना काम करना स्टार्ट कर देगा। अगर यहाँ पे हमें कभी भी वोल्टेज चेक करना है तो हम रिंगर को एक्टिव करते हैं, यानी सॉन्ग प्ले कर देंगे, और इस कॉइल पे भी हम चेक करके पता कर सकते हैं कि यहाँ पे वोल्टेज आपको मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं। अब वोल्टेज की अगर हम बात करें तो यहाँ 1.8 भी वोल्टेज शो होता है, 2.8 भी वोल्टेज शो होता है और 3.7 भी वोल्टेज शो होता है। अब 3.7 ये लेटेस्ट हैंडसेट में देखने को मिलता है, क्योंकि आजकल जो रिंगर आईसी होती है उसके पास में देखेंगे तो हमारा स्विचिंग सप्लाई के द्वारा यहाँ पे वोल्टेजेस बनाए जाते हैं। यहाँ पे तो नॉर्मल हमारा बीबेट सप्लाई आता है, लेकिन अगर हम लेटेस्ट हैंडसेट में देखेंगे जिसमें हैंडसेट में हमें 3.7 वोल्टेज देखने को मिलता है, वहाँ पे बूस्ट कॉइल को लगा के यानी स्विचिंग के द्वारा ये वोल्टेज बनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वोल्टेज देखने को मिलेंगे, कब मिलेंगे, नॉर्मल नहीं मिलेगा। अगर आपका रिंगर ऑफ है तो आप चेक करोगे तो आप जीआर ले सकते हो, और यहाँ पे अगर आप सोचो कि वोल्टेज चेक कर सकते हैं या फ्रीक्वेंसी तो नहीं चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब मान लेते हैं कि अगर इन दोनों में से कोई भी एक सप्लाई मिसिंग, तब भी आपका रिंगर वर्क नहीं करेगा, ठीक है। अब कभी-कभी एक सवाल आता है, क्या रिंगर ओके काम करने वाला, रिंगर की सप्लाई ओके, तो प्रॉब्लम कहाँ से आती है?
ओके। ओके।
आपने कभी सोचा है कि रिंगर ओके, रिंगर की पॉजिटिव नेगेटिव सप्लाई ओके, भाई आईसी से जुड़ी है तभी तो जीआर दे रहा है।
दे रहा है।
तो सर्किट का जुड़ना सर्किट का ओके कंडीशन नहीं होता है। जब तक हम उसको वर्क में लाके हम नहीं चेक करेंगे, जब तक हमें इस सर्किट के बारे में नहीं पता चलता है, क्योंकि इस सर्किट में आएगा क्या, फ्रीक्वेंसी प्लस वोल्टेज। तो ये फ्रीक्वेंसी प्लस वोल्टेज कब आएगा, जब आईसी आपकी देगी।
वोल्टेज
अगर सर्किट आपकी जुड़ी है तो जीआर तो आपको दिखाएगा, क्योंकि आईसी से कनेक्टेड है, जीआर दिखा देगा, आपको लगेगा यार सर्किट ओके है, प्रॉब्लम किसकी है, है ना, प्रॉब्लम किसमें।
सर्किट टेस्टिंग से पता करेगा।
तो हमें उस चीज़ को समझना, सर्किट ओके है, अगर यहाँ पे हम वर्क में नहीं, जब तक इसको एक्टिव नहीं करेंगे, हम इसको वर्क में नहीं लाएंगे, हमको कैसे पता चलेगा कि आईसी खराब है।
एक्टिव नहीं करेंगे।
मान लो कि हमने इसको एक्टिव नहीं किया, हमने जीआर चेक करके छोड़ दिया और हम आईसी पे काम कर रहे हैं, तो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होगी नहीं होता है, तो उसी में पजल होना पड़ता है।
नहीं।
जब कभी भी किसी भी आईसी पे काम करना है तो उस आईसी को वर्किंग कंडीशन में लाओ। वर्किंग कंडीशन में लाने के बाद पता चलेगा कि आपकी आईसी वर्क कर रही है कि आपकी आईसी वर्क नहीं कर रही है। मान लो कि हमने रिंगर सेक्शन को एक्टिव किया, मतलब सॉन्ग प्ले कर दिया, यहाँ पे चेक करें वोल्टेज नहीं बना है, तो, तो हम कह सकते हैं ना कि हमारी रिंगर आईसी में दिक्कत होगी, क्योंकि जब सर्किट एक्टिव होगा तो यहाँ पे वोल्टेज बननी चाहिए। अब यहाँ पे वोल्टेज नहीं बनने हैं, तब इस कंडीशन में हम कहेंगे कि हमारा आईसी की प्रॉब्लम है, तो आईसी पे काम करेंगे तो हमारा फॉल्ट सॉल्व होगा, यानी हम प्रॉब्लम को सब सॉल्व करेंगे तभी सॉल्व होगा। अब हमें ये चीज़ को नहीं चेक कर रहे हैं, डायरेक्टली हम इसके अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं, आईसी पे काम कर रहे हैं, तो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी।
नहीं होगा।
तो कभी भी किसी भी सर्किट के जीआर से उसको मत समझना कि वो सर्किट आपका प्रॉपर वर्किंग में है। जब तक उस सर्किट को एक्टिव नहीं करोगे, एक्टिव वोल्टेज वहाँ पे नहीं चेक करोगे, जब तक उस सर्किट के बारे में आपको नहीं पता चलेगा। तभी आपको पता चलेगा जब इस सर्किट को अगर हमने एक्टिव किया, यहाँ पे चेक किया, वोल्टेज नहीं आ रहा, तो हम कह सकते हैं कि हमारी आईसी में प्रॉब्लम है। लेकिन आईसी का भी कहना है कि अगर वोल्टेज नहीं आया तो डायरेक्टली मेरे पे काम मत करो, इसका जो रिक्वायरमेंट वोल्टेज है पहले उसको चेक करना है। अब मान लो बीपीएच हम नहीं चेक कर रहे हैं, यानी बी बैट सिस्टम सप्लाई नहीं चेक कर रहे हैं, तो यहाँ पे वोल्टेज नहीं बन रहा है, हमने आईसी को उठाया है ना, आईसी को उठाया, रिबोल किया, चेंज किया, फिर भी प्रॉब्लम सेम है, तो इसका मतलब हम इस सप्लाई को मिस कर रहे हैं ना। तो हमें क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप उस प्रॉब्लम को, कोई भी प्रॉब्लम अगर आती है तो उस प्रॉब्लम को पहले समझना है कि ये प्रॉब्लम आई है तो इसके सेक्शन में एक्चुअल में क्या चीज़ होता है। आईसी लगी होती है तो उस आईसी का वर्किंग कंडीशन क्या होता है, वहाँ पे कौन कौन सी सप्लाई देखने को मिलेगी, कैसे उस आई, वो आईसी इनपुट आउटपुट करती है। जब उस बिहाफ पे आप करेंगे तभी तो फॉल्ट पता चलेगा। अब मान लो अगर ऑडियो पी एनेबल सप्लाई, ये एनेबल सप्लाई ब्रेक हो गई तो इस आईसी का कम्युनिकेशन टूटा सीपीयू से। अब इसको पता ही नहीं कि हमें वोल्टेज भी आउट करना है, तो ये तो वोल्टेज आउट नहीं करेगी ना, तो सर्किट जुड़ा रहेगा तो इसमें तो जीआर वैल्यू आएगा। तो जीआर वैल्यू आने का मतलब सर्किट तो जुड़ी है, लेकिन आईसी इसको वोल्टेज दे रही कि नहीं दे रही, हम इसको वर्क में ला रहे हैं और यहाँ पे चेक कर रहे हैं वोल्टेज नहीं आ रहा, या हम डीएसओ मशीन से चेक कर रहे हैं यहाँ पे फ्रीक्वेंसी नहीं आ रही, तो फ्रीक्वेंसी नहीं आ रही, वोल्टेज नहीं आ रहा, तो प्रॉब्लम किसकी, रिंगर आईसी। तो हम रिंगर आईसी पे डायरेक्टली उस पर काम नहीं करेंगे, पहले अकॉर्डिंग टू इसके सर्किट के हम इस पर काम करेंगे। वोल्टेज नहीं आ रहा है तो पहले B bat system supply check करना है, ठीक है, हमें इन कैपेसिटर को चेक करना होता है, पावर बीडीडी को भी चेक करना होता है। अगर ये चीज़ें हमारी ओके है फिर भी वोल्टेज नहीं पास हो रहा है, तब हम कह सकते हैं कि हमारी आईसी खराब है, ठीक है। इस कंडीशन में हम आईसी पे काम करेंगे, जब उसी को रिवॉल्व करेंगे, उसको चेंज करेंगे तो प्रॉब्लम हमारी सॉल्व होगी। और हम इस अकॉर्डिंग नहीं काम कर रहे हैं, डायरेक्टली आईसी को निकाल रहे हैं, वो तो आपकी प्रैक्टिस है। आपको आईसी रिवॉल्व करना, परफेक्ट निकालना, लगाना, वो तो आपकी प्रैक्टिस होती है, तो आप तो अपना प्रैक्टिस कर रहे हो, आप उसकी प्रॉब्लम को थोड़ी ना सॉल्व कर रहे हो। तो कभी भी याद रखना कि हमें इस सर्किट को एक्टिव में लाना है, एक्टिव में लाके यहाँ पे चेक करना है कि इस सर्किट में असल में दिया क्या जा रहा है, वोल्टेज प्लस फ्रीक्वेंसी दी जा रही है, उस दोनों को चेक करके ही हम कह सकते हैं कि हमारी आईसी खराब है। जीआर वैल्यू से सर्किट पता चलता है कि आईसी से कनेक्टेड है, उस सर्किट में जो चीज़ आना चाहिए वो चीज़ आ नहीं रहा है, तो उस सर्किट को हमें एक्टिव करना है, एक्टिव करके ही हमें पता करना है। तो ये आउटपुट होता है। तो यहाँ पे एक नॉर्मल कॉयल होता है, कहीं कहीं अगर आप देखेंगे तो यहाँ जीरो ओम का रजिस्टर भी लगाया जाता है, और यहाँ पे नॉर्मली तो ऐसे ब्लैक कॉयल ही लगा होता है, नॉर्मल कॉयल लगाकर यहाँ से फ्रीक्वेंसी दी जाती है, बोर्ड टू बोर्ड कनेक्टर पे जाएंगे, ये पॉजिटिव नेगेटिव फ्रीक्वेंसी, यही आपका सब पीसीबी पे जाएगा, जहाँ पे आपका रिंगर लगा होता है, रिंगर को प्लस और माइनस फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज मिलेगा, रिंगर अपना काम करना स्टार्ट कर देता है। अगर किसी भी हैंडसेट में रिंगर की प्रॉब्लम आती है तो हमें स्टेप बाय स्टेप चेक करना होता है, इसकी सारी सप्लाई को चेक करके ही हम रिंगर की प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो ये रिंगर आईसी का एक्चुअल वर्क होता है। किसी भी हैंडसेट में ये रिंगर आईसी इसी तरीके से वर्क करती है और इससे रिलेटेड अगर प्रॉब्लम आती है तो इसको स्टेप बाय स्टेप चेक करके एक एक चीज़ें आप उसकी फॉल्ट को रिपेयर कर सकते हो। ठीक है जी, तो ये समझ में आया? जैसा कि दोस्तों आपने देखा आ, कि हमने आपको स्टेप बाय स्टेप समझाया कि रिंगर आईसी कैसे वर्क करती है। किसी भी हैंडसेट में रिंगर से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है, स्लो साउंड की प्रॉब्लम आती है, डैमेज साउंड की प्रॉब्लम आती है, रिंगर वर्क नहीं करती है, तो स्टेप बाय स्टेप हमने बताया कि कैसे आप स्टेप बाय स्टेप काम करके आप रिंगर की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आप सबको बहुत अच्छा लगे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और इसी तरह मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए Multitech के यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.